आर्शब शेटी की फिल्म कांतारा को खास तोर पर पसंद आई थी इस साल फिल्म ने नेशनल अवार्ड भी जीता है कम बजट में बनी इस फिल्म ने अपनी कहानी के दम पर बॉक्स आउन्फिस पर अच्छी कमाई की और ब्लॉक्पस्टर साबित हुई फिल्म के हिट होने के बाद ही आर्शब ने इसके अगले भाग की घोशना कर दी थी जो वास्तव में इस फिल्म का प्रीक्वल होगा आश अब फिल्म के प्रीक्वल के लिए काफी तैयारियां कर रहे हैं वहीं अब फिल्म से जुढ़ी नई जानकारियां सामने आई है खबर है कि फिल्म की टीम अगस्त में अपने चौथे शेडियूल की शूटिंग शुरू करने वाली है रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि शेडियूल एक्शन से भरपूर होगा फिल्म के निर्माता अगस्त के आखिरी हफते से फिल्म की चौथी शेडियूल की शूटिंग शुरू करने के लिए तैयार है। आगामी शूटिंग में एक बड़े पैमाने पर एक्शन सीक्वेंस शामिल होगा, जो बड़े पैमाने पर किया जाएगा। जैसे जैसे फिल्म पूरी होने के करीब पहुँच रही है, यह देखना वाकई शानदार होगा कि और शब शेटी अपनी हिट फ्रेंचाइजी के साथ आगे क्या करने में काम्याब होते हैं। फिल्म को पहले किस्त का प्रीक्वल माना जा रहा है, और यह पंचूरली देवा की कथा को दिखाएगी जो कदंब युग में सेठ है। कि फिल्म में देवताओं की संभावित उत्पत्वी का पता लगाया जा सकता है। हालांकि और शब ने आधिकारिक तोर पर यह खुलासा नहीं किया है कि वह किस समय सीमा या विशय वस्तू पर काम कर रहे हैं। अटकलों से पता चलता है कि फिल्म 320 पर आधारित है और सूर अवतार अर्ध देवता पंजुरली की मूल कहानी का पता लगायेगी। इस साल फरवरी में कंतारा प्रीक्वल की घोशना की गई थी। गंतारा ने पिछले साल बॉक्स ऑन्फिस पर जबर्दस्त सफलता हासिल की जिसमें रोशब ने एक निर्देशक, लेखक और अभिनेता की भूमिका निभाई। फिल्म में प्रभावशाली कलाकार हैं, जिनमें सब्तमी गौडा, किशोर, अच्यूत कुमार और प्रमोध शेटी समेत अन्यशामिल हैं। यह फिल्म न केवल सबसे बड़ी ब्लोकबस्टर में से एक बनकर उभरी, बल्कि इसे आलोचकों और दर्शकों दोनों से प्रशंसा भी मिली। इसने कई रिकॉर्ड बनाए और यहां तक की स्विट्सर लैंड के जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र के कार्याले में प्रदर्शित होने का सम्मान भी प्राप्त किया।